बच्चों, क्वेश्चन नंबर दो तक हम लोगों ने कर लिया है। अब आज हमें चालू करना है क्वेश्चन नंबर तीन से। ठीक है? क्वेश्चन नंबर तीन जो है, उसमें दिया हुआ माइनस पाँच बटे माइनस सात को ऐसी परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका हर है। यानी हमें क्या करना है इस बार? अभी तक हमने क्या किया था? अंश को चेंज किया था। अंश जो हमें चाहिए था उसके लिए गुणा किया था। अब हमें क्या करना है? दिया हुआ है कि हर को बदलना है। यानी अगर हमारा माइनस सात है तो हमें हर को सात बनाना है। और जो हर है उसको माइनस फोर्टीन कैसे बनाएंगे, ट्वेंटी वन कैसे बनाएंगे, माइनस थर्टी फाइव कैसे बनाएंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसका हम थ्री तीसरे क्वेश्चन का का पहले लेके चलते हैं। तीसरे का का दिया हुआ है माइनस पाँच बट्टे सात को तीसरे का, तीसरे क्वेश्चन का का, ठीक है, हम्म, तीसरे क्वेश्चन का का दिया हुआ है सात, सात, ठीक है, सात हमें हर क्या बनाना है, सात बनाना है। तो हमारी परिमेय संख्या क्या दी हुई है, माइनस पाँच बटे सात। परिमेय संख्या क्या दी हुई है, सॉरी माइनस पाँच बटे माइनस सात, माइनस पाँच बटे माइनस सात दी हुई है परिमेय संख्या। इसमें हमें हर को चेंज करना है और हमें हर को क्या करना है, यहाँ पे अंश क्या दिया हुआ है माइनस पाँच, और हर क्या होगा यहाँ पे, हर नीचे वाली संख्या क्या कहलाती है, हर, ऊपर वाली संख्या क्या कहलाती है, अंश, ठीक है, और नीचे वाली संख्या क्या कहलाती है, हर, ठीक। तो अंश तो हमारा माइनस पाँच दिया हुआ है और हर क्या दिया हुआ है, माइनस सात। माइनस सात को हमें किस में चेंज करना है, सात में। तो माइनस सात को हम कैसे चेंज करेंगे सात में, तो सात के टेबल में सात एक बार में ही आता है, यानी हमें कुछ गुणा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक, सात एक कम सात होता है, मगर यहाँ चिन्ह माइनस है और हमें क्या बनाना है, उसको प्लस बनाना है। तो माइनस अगर दिया हुआ है तो हम माइनस की संख्या में हम माइनस की संख्या का गुणा करेंगे तभी वो प्लस आएगा। तो हम इसमें क्या करेंगे, ऊपर नीचे जो है वो एक जो कि सात एक कम सात है और माइनस एक का गुणा करेंगे, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, जैसे कि पहले क्वेश्चन में भी हमने किया था, तो माइनस पाँच बटे माइनस सात में हर को सात बनाने के लिए माइनस एक से ऊपर नीचे गुणा करेंगे, ठीक है, करने पर, ठीक। तो हमारा ये क्या हो गया, माइनस पाँच बटे माइनस सात गुणे क्या हो गया, माइनस वन माइनस पाँच बटे माइनस सात बराबर हो गया माइनस सात बटे minus one multiplied by minus one और यहाँ माइनस वन। ठीक है, तो अब जब हम इसमें गुणा करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, माइनस पाँच गुणे माइनस वन होगा तो क्या होगा, माइनस माइनस प्लस और पाँच एक कम पाँच, सात का गुणा माइनस सात का गुणा माइनस एक से होगा तो सात एक कम सात आ जाएगा और माइनस माइनस प्लस, हर हमारा क्या बन गया, सात बन गया, जो कि हमें बनाना था। यही हमारा सवाल था कि हर को हमें कैसे जो है वो सात बनाए। तो हर को सात बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें ऊपर नीचे माइनस एक से गुणा करेंगे। इसी तरीके से इसका खा सवाल है माइनस फोर्टीन, ठीक, और इसी तरीके से इसका गा सवाल है ट्वेंटी वन और घा सवाल है माइनस थर्टी फाइव। ठीक है, तो इसमें से हमने एक सात धनात्मक संख्या बता दी है। अब हम एक ऋणात्मक बता देते हैं, खा या घा में से कुछ भी बता सकते हैं। तो इसमें से हम देखिए घा को लेके चल रहे हैं, ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे, होमवर्क हो जाएंगे। इसी तरीके से करना है। तो अब हम देखेंगे कि माइनस पाँच हमारी संख्या क्या है, माइनस पाँच बटे माइनस सात है। ठीक, अब इसमें से हर, हर क्या है हमारा, माइनस सात है। हर को क्या बनाना हमें, माइनस पैंतीस बनाना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे सात की टेबल में पैंतीस कब आता है, सात के पहाड़े में पैंतीस कब आता है। तो सात के पहाड़े में अगर सात में पाँच का गुणा करें तो पैंतीस आएगा, सात पना पैंतीस। ठीक है, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो किसका गुणा करना पड़ेगा हमें, पाँच का। ठीक, तो अगर हम इसमें पाँच का गुणा कर दें तो हमारा हर क्या हो जाएगा, अगर नीचे हम पाँच का गुणा कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, हर माइनस पैंतीस, जो कि हमें चाहिए था। तो चूँकि हम जो जो गुणा करेंगे हर में, वही गुणा हमें करना पड़ेगा किसमें, अंश में। इसलिए माइनस पाँच बटे माइनस सात में हर को माइनस पैंतीस बनाने के लिए पाँच का ऊपर नीचे गुणा करने पर, अब माइनस पाँच बटे माइनस सात है, हमने क्या किया है इसमें, माइनस पाँच बटे माइनस सात में हमने क्या किया है, पाँच का ऊपर नीचे गुणा किया है। तो क्या आ गया, माइनस पाँच गुणे पाँच तो पच्चीस। ठीक है, चिन्ह माइनस रहेगा क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है, और माइनस सात गुणे माइनस पाँच, सात पंचे पैंतीस, थर्टी फाइव, चिन्ह क्या लगेगा, माइनस। तो हमारा हर क्या आ गया, हमारा माइनस थर्टी फाइव। यही हमें करना था, हमें हर को किसका, हर को क्या करना था, माइनस थर्टी फाइव करना था। ठीक है, तो माइनस पाँच बट्टे माइनस सात को परिमेय संख्या के रूप में हमें व्यक्त करना है, जिसका हर माइनस पैंतीस हो तो वो परिमेय संख्या क्या हो जाएगी, माइनस पच्चीस बटे माइनस पैंतीस। ठीक है, समझ में आया?
इसी तरीके से माइनस फोर्टीन हर बनाना है आपको और ट्वेंटी वन हर बनाना है, ठीक है। ये दोनों आपको होमवर्क के रूप में दिए हुए हैं, ये दोनों सवाल आपको करके और मुझे भेजना है, ठीक है बच्चों। इसी तरीके से ये देखिए प्रश्नावली का जो है ये तीसरा क्वेश्चन ये हमारा हो गया। इसमें से मैंने आपको सात को हर कैसे बनाए, सात कैसे हर बनाएंगे और माइनस पैंतीस हर कैसे बनाएंगे ये मैंने बता दिया है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन है हमारा, निम्नांकित परिमेय संख्या के हर को धनात्मक बनाइए। तो इन ये जो परिमेय संख्या दी हुई है इसमें से हमें क्या करना है, हर को धनात्मक बनाना है। यानी ये हर देखिए, हर किसको कहते हैं, नीचे वाली संख्या को कहते हैं। नीचे वाली संख्या क्या है, माइनस ग्यारह, इधर माइनस सत्रह, माइनस उन्नीस, माइनस तेरह, ठीक। इसको हमें क्या करना है, सबको धनात्मक बनाना है, ठीक है। तो इसके लिए हम कैसे करेंगे, आओ देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है, चौथे का का, ठीक। हमारा सवाल दिया हुआ है, परिमेय संख्या क्या दी हुई है, माइनस नौ बटे माइनस ग्यारह, ये हमारी दी हुई परिमेय संख्या है। इसमें हर को धनात्मक बनाना है, तो हर क्या हमारा ऋणात्मक है। ऋणात्मक को धनात्मक बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कोई संख्या चेंज नहीं करनी है, केवल उसको धन को ऋण करना है, इसलिए चूंकि ऋणात्मक है इसलिए माइनस एक का ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, हर को धनात्मक बनाने के लिए दी गई परिमेय संख्या माइनस नौ बटे माइनस ग्यारह में माइनस वन का ऊपर नीचे गुणा करने पर गुणा करेंगे, ठीक है। तो संख्या क्या हो जाएगी हमारी, माइनस नौ माइनस ग्यारह। अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, इसमें हमें क्या करना है, माइनस वन का ऊपर नीचे गुणा करना है। तो क्या हो जाएगा इसमें, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा नौ, और यहाँ पे भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ग्यारह कम ग्यारह। तो हमारी जो संख्या आ गई वो हमारी क्या हो गई, नौ बटे ग्यारह हो गई, जिसमें हमारा हर क्या है, धनात्मक है, ठीक है। धनात्मक आ गया ना ये हर, ठीक। तो इसको हमने धनात्मक में कन्वर्ट कर लिया। इसी तरीके से इसका दूसरा क्वेश्चन है, खा ग्यारह बटे माइनस सत्रह, ठीक। इसके बाद ग है माइनस चार बटे माइनस उन्नीस और घ है सात बटे माइनस तेरह। ठीक है, ये तीन और क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये देखिए बुक में, का तो मैंने बता दिया है, खा ग घ ये तीन दिए हुए हैं। इन तीनों को आप अपने आप करने की कोशिश करिएगा। ठीक है, इन सभी में क्या होगा, क्योंकि हर ऋणात्मक है इसलिए सब में हर क्या है, ऋणात्मक है, तो माइनस एक का ऊपर नीचे, जैसे पहले को इस क्वेश्चन में मैंने बताया माइनस एक का ऊपर नीचे गुणा करना है। ठीक है, तो ऊपर नीचे गुणा करेंगे और हमें पता है माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, माइनस गुणे माइनस करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और अगर कोई संख्या प्लस में है, जैसे कि यहाँ प्लस है और उसमें अगर हम माइनस का गुणा करेंगे तो वो संख्या क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी। ठीक है, इसके सवाल आप ये तीनों सवाल करिएगा, बहुत सरल से हैं, बहुत आसान है, आपसे बन जाएंगे। इसको करके मुझे भेजिएगा। ये तीनों क्या है आपके होमवर्क हैं। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट इसमें पढ़ते आगे बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन है निम्नलिखित परिमेय संख्या के अंश को धन पूर्णांक बनाइए। तो अंश को हमें धन पूर्णांक बनाना है, का देख लीजिए इसका। ठीक है, तो का क्वेश्चन है इसका पांचवे का, का माइनस सात बटे तेरह। ठीक है, माइनस सात बटे तेरह दिया हुआ है, तो इसमें अंश को हमें धन पूर्णांक बनाना है। अभी पहले क्वेश्चन जो था इन सब में क्या था, हमें हर को धनात्मक बनाना था, धन पूर्णांक बनाना था। अब इस इन, ये जो क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन जो है, पांचवें के का खा गा घा, इन चारों में क्या करना है, हमें अंश को धनात्मक बनाना है। अब अंश को धनात्मक बनाने के लिए चाहे अंश हो चाहे हर है, है अगर वो ऋणात्मक है उसको धनात्मक बनाना है और कोई भी उसमें चेंज नहीं करना है, तो हम उसके लिए माइनस वन का ऊपर नीचे गुणा करेंगे। तो इसी तरह इसके लिए भी लिखेंगे कि दी गई परिमेय संख्या, कौन सी परिमेय संख्या दी है, माइनस सात सात बटे तेरह। ठीक है, इसको नहीं में, इसमें अंश को धनात्मक बनाना, अंश को धनात्मक बनाने के लिए माइनस वन का ऊपर नीचे गुणा करने पर। ठीक है, अब ऊपर नीचे गुणा करेंगे, संख्या क्या थी हमारी? माइनस सात बटे तेरह। हमें अंश को यानी ऊपर वाली संख्या को क्या करना है? धनात्मक बनाना है। धनात्मक बनाने के लिए हमने माइनस वन का ऊपर नीचे क्या कर दिया? गुणा कर दिया। तो हमारी संख्या क्या हो जाएगी? माइनस सात का गुणा माइनस एक से हो गया तो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे? प्लस सात हो गया, सात एक कम सात। तेरह का गुणा माइनस एक से होगा तो क्या हो जाएगा? माइनस तेरह। ठीक है, तो ये हमारी जो संख्या मिली, जो परिमेय संख्या कौन सी मिल गई? सात बटे माइनस तेरह। ठीक है, तो ये हमने इस परिमेय संख्या को माइनस एक का ऊपर नीचे गुणा करके धनात्मक बना लिया। धनात्मक क्या हुआ इसमें? अंश जो है इसका धनात्मक आ गया। अंश क्या है हमारा? सात आ गया, जो कि धन संख्या है। ठीक, इसी तरीके से इसके सवाल और हैं, नोट कर लीजिए। खा, इसका खा है माइनस ग्यारह बटे माइनस उन्नीस। ठीक है, गा है इसका माइनस अट्ठारह बटे तेईस और घा है इसका माइनस उन्नीस बटे माइनस तेईस। ठीक है, ये ख, ग और घ ये तीनों जो हैं, इन तीनों में अंश क्या है? ऋणात्मक है, माइनस ग्यारह है, माइनस अठारह है और माइनस उन्नीस है। इन तीनों अंशों को हमें क्या करना है? धनात्मक करना है। तो इनको भी जो हमने ये सवाल किया है अंश को धनात्मक बनाने के लिए माइनस एक का रूप माइनस एक का ऊपर नीचे गुणा करने पर, उसी तरीके से ये तीनों सवाल करने हैं आपको। ये तीनों सवाल आपके क्या हो गए? होमवर्क हो गए। ठीक है, ये करके आप मुझे भेजिएगा। धन्यवाद। फिर बाकी कल पढ़ाई करेंगे।